Hey everyone, good morning. This is Poulami and welcome to my channel Bifocal Zindagi. कैसे हो आप सब? Hope you all are doing well. So अभी सुबह के दस बज रहे हैं और अभी से मैं ब्लॉग को स्टार्ट कर रही हूँ। आज नींद खुलते खुलते बहुत लेट हो गया। बीच में सुबह थोड़ा उठी थी, पानी आया था तो वो सब कर देखना था। उसके बाद मैं जाके ना फिर से थोड़ा लेट गई और आँख लग गया, तो उठते उठते <laughs> दस बज गए हैं। तो अभी जाके ब्रेकफास्ट बनाऊंगी। गर्मी है बहुत ना, इसलिए थोड़ा लेदर्जी भी हो रहा है, मन नहीं कर रहा है कुछ भी करने का। तो लेकिन फिर भी ब्रेकफास्ट दस बज गया है तो जल्दी से ब्रेकफास्ट बनाना पड़ेगा, नहीं तो लेट हो जाएगा। तो इसलिए जा रही हूँ अभी ब्रेकफास्ट बनाने। तो रोटी बनाऊंगी और कल मैंने दोपहर में पालक पनीर बनाया था तो वो थोड़ा सा था, तो मैंने मोनोजीत को बोला चलो उसी से खा लेते हैं, और कुछ अलग से बनाने का टाइम भी नहीं है, मन भी नहीं कर रहा है। तो चलिए अभी चलती हूँ, जाके ब्रेकफास्ट पहले बना लेती हूँ।
वीकेंड हो तो ब्रेकफास्ट थोड़ा अच्छा ही बनता है मेरे घर पे। तो कल सैटरडे था तो कल मैंने पूरी बनाया था, साथ में सब्ज़ी बनाया था आलू दम। तो आज क्या बनाऊँ सोच रही थी, तो उसके बाद मैंने सोचा रोटी बना देती हूँ। तो थोड़ा सा घी लगा के पराठे जैसा मैं रोटी को सेक रही हूँ। इससे क्या होता है, थोड़ा नरम नरम रोटी रहता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो बस ऐसे ही एक एक करके रोटी सेक लूँगी मैं। और साथ में पालक पनीर कल बनाया था तो उसी को थोड़ा सा मैं सोच रही हूँ गरम कर लूँगी और उसी के साथ रोटी को खा लूँगी। लेट हो गया उठने में, तो अभी इतना कुछ सब्जी वब्जी बनाने जाऊँगी तो बहुत लेट हो जाएगा, इसलिए मैं यही कर रही हूँ। और इधर देखिए पालक पनीर भी अच्छे से गर्म हो गया है, काफ़ी अच्छा बना था खाने में। और इस तरफ चाय के पानी भी बिठा दिया है, चाय भी बनाना है।
ब्रेकफास्ट बना दिया है तो अभी रखी हूँ टेबल पे लाके, अभी खा लेंगे। मोनोजीत थोड़ा अपना एक्सरसाइज वगैरह कर रहा है, उसके बाद ब्रेकफास्ट करेंगे। और आज गर्मी अलग लेवल का है। मैंने अभी वेदर रिपोर्ट चेक किया तो दिखा रहा है कि फील्स लाइक फोर्टी डिग्री, तो आप समझ सकते हो क्या हालत है अभी। मुझे तो कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा है, ये ब्रेकफास्ट भी खाने का मन नहीं कर रहा है, लेकिन करना तो पड़ेगा, जीने के लिए खाना पड़ता है हम लोगों को। तो चलिए अभी ब्रेकफास्ट कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं आज का दिन कैसे बिताते हैं हम लोग। यहाँ पे रहा चाय, साथ में ये पालक पनीर कल वाली, और यहाँ पे है गर्मा गर्म रोटी। ब्रेकफास्ट करके मोनोजीत गया था बाजार और आते टाइम ना वो मटन लेके आया। बोल के गया था कि फिश लाएगा, लेकिन उसको मटन पसंद आ गया तो मटन लेके आ गया है। तो अभी मटन बनाऊंगी मैं। इधर देखिए सारा प्रिपरेशन कर लिया है। यहाँ पे है मटन, आलू भी काट लिया। मटन तो आलू के अलावा हम लोग सोच ही नहीं सकते। तो बस आलू काट लिया। यहाँ पे अदरक लहसुन और थोड़ा सा प्याज और हरी मिर्च का पेस्ट बना के रखा है। यहाँ पे प्याज चॉप कर लिया है। तो बस अभी कढ़ाई पे तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया है। अभी जस्ट बनाना स्टार्ट करूँगी। साथ में दाल बनाऊंगी। तो यहाँ पे तूर दाल मैंने बॉयल करके रखा है, थोड़ी देर में इसमें छौंक लगाऊंगी। और दाल के साथ परवल आया है और बाजार से, तो सोच रही हूँ परवल फ्राई कर लूँगी और कुछ ज़्यादा नहीं बनाऊंगी क्योंकि मटन एक हैवी डिश हो रहा है, तो साथ में हल्का पतला सा ही साइड डिश हो तो अच्छा रहेगा। तो चलिए अभी जल्दी से मटन बनाना ख़त्म करती हूँ, थोड़ा टाइम लगेगा मटन बनने में। और मेरी जो दीदी है वो आ जाएंगी फिर काम में, तो मैं सोच रही हूँ वो आने से पहले मैं एटलीस्ट खाना बना लूँ।
मटन चिकन जब भी हमारे घर पे बनता है, अगर बंगाली स्टाइल में बनाना है तो उसमें आलू पड़ेगा ही पड़ेगा, विदाउट आलू हम लोग सोच भी नहीं सकते। तो यहाँ पे सबसे पहले आलू को फ्राई कर लिया और खड़े गरम मसाले डाल के अच्छे से थोड़ा सा भून के मैं मटन को आज बनाऊँगी। चिकन और मटन ये दोनों में से मुझे मटन बहुत ज़्यादा पसंद है। जिस दिन मटन होता है ना, मैं एकदम बहुत खुश रहती हूँ। आज मोनोजीत लेके आया तो अच्छा भी लग रहा था और एक साइड में सोच रही थी कि गर्मी इतना है उसके ऊपर से मटन खाऊंगी तो गर्मी और लगेगा, लेकिन फिर भी ठीक है, गर्मी के चलते ना कुछ खाने का भी इन दिनों मन नहीं करता है, लेकिन मटन है तो आज अच्छे से खाना पीना हो जाएगा। तो बस यहाँ पे मसाला अच्छे से भून के मैंने मटन को डाल दिया। अच्छे से कढ़ाई पे कुछ देर भूनूंगी, उसके बाद मैं प्रेशर कुकर में डाल के बना लूँगी तो अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाता है और मटन बन भी जाएगा जल्दी।
दोपहर में डायरेक्ट आप लोगों से मिल रही हूँ और अभी लंच करने में बैठ गई हूँ ऑलरेडी। काफ़ी लेट हो गया था इसलिए जल्दी जल्दी से खाना वाना खा बना के नहा के आ गई और अभी खाना खाने बैठी हूँ। दिखा देती हूँ कि लंच में क्या क्या बनाया है आज। तो यहाँ पे देखिए करेला भाजी बनाया है, परवल फ्राई किया है, चावल तो है ही, यहाँ पे है तूर दाल बनाया है और ये रहा मटन, जो मटन मैंने बनाया है। तो बस यही है आज का लंच मेनू। और इस तरफ चल रहा है असुर, असुर टू आया है ना, तो रिलीज़ किया है, तो वही अभी चला के देख रहे हैं। सीरीज़ वन देखा था, सीज़न वन, तो अभी सीज़न टू चल रहा है और दो एपिसोड कल देखा। तो आज एकदम मैं मैं सोच रही थी कैसे काम ख़त्म करूँ और कैसे आके बैठ जाऊँ ये देखने के लिए। आ, मुझे सस्पेंस थ्रिलर्स बहुत अच्छे लगते हैं देखने में और ये तो बहुत अच्छा सीरीज़ है। तो बस अभी लंच करते करते ये एंजॉय करते हैं हम दोनों और फिर शाम में आप लोगों से मिलते हैं। अभी यहाँ पे आम लेके बैठी हूँ, शाम का टाइम है तो थोड़ा सा मोनोजीत बोल रहा है आम खाते हैं, तो बस यहाँ पे काट रही हूँ।
क्या करूँ, गर्मी में आम वाम खा के ही गुजारा करना पड़ेगा। सॉलिड कुछ तो अच्छा नहीं लग रहा है उतना ज़्यादा, ये सब ठंडा ठंडा चीज़ ही खाने में अच्छा लगता है। खा के बताओ तो कैसा है, मीठा है कि नहीं?
Cheers. हम्म
उस दिन वाला आम बहुत मीठा था ना, उस दिन जो लाए थे।
उस दिन वाला मीठा था, इससे थोड़ा कम मीठा है, बट ये भी मीठा है, अच्छा है। पता नहीं वो
उस दिन मोनोजीत एक आम लाया था, वो इतना टेस्टी था, तो कल मैंने बोला था वहीं से लाने के लिए, वहीं से लाया है। देखती हूँ मैं भी खा के। मीठा है पर उस दिन जैसा नहीं है, थोड़ा कम है। पर ये ठंडा ठंडा आम इतना रिलैक्स लग रहा है ना खा के, तो गले से कुछ जा रहा है, समझ में आ रहा है ऐसा। आम खा के रह गया बस, अच्छे से खा लिया। अभी इसको रख के हाथ मुंह धोऊंगी और उसके बाद भगवान जी का दिया बाती भी करना है। बर्तन भी देखिए यहाँ पे ढेर सारा रखा हुआ है, वो सब मुझे अब जगह पे लगाना है। तो काम तो इतना सारा है ना कि पूछो मत, लेकिन मन एक तरफ असुर के तरफ है मेरा, कैसे जाके असुर देख लो, वही चल रहा है दिमाग में। जब तक ये सीरीज खत्म नहीं हो जाएगा ना तब तक मेरे दिमाग में ये घूमता रहेगा। तो अभी जल्दी से भगवान जी का दिया बाती करके पहले वो देखने बैठूंगी, बाद में ये सब काम होगा।
पौलमी तो असुर असुर करके पागल हो जा रही है, उसको असुर ही देखना है आज। आम खिला के भी उसका हुआ नहीं आज। मेरे को लास्ट सीजन अच्छा लगा था, बट ये सीजन मेरे को थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है, मतलब यार कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ। फिर भी देखना तो पड़ेगा क्योंकि मैडम को मैडम को देखना है।
एक्चुअली क्या हुआ, जो लास्ट सीजन था ना उसके बाद ये सीजन आने में इतना लेट कर दिया कि आधा तो स्टोरी हम लोग भूल चुके हैं कि फर्स्ट सीजन में था क्या।
हम्म
तो मोनोजीत का इसीलिए ना वो कनेक्ट नहीं कर पा रहा है कि क्या था, कौ, कौन सा ऑफिसर डेथ हो गया था, ये अभी इस सीरीज में बोल रहा है। तो मैं उसको सम, समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि ऐसा हुआ था ऐसा हुआ था, तो इस वजह से थोड़ा मतलब गड़बड़ हो रहा है। लेकिन ठीक है, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है क्राइम थ्रिलर, तो इसलिए
अभी इनको अच्छा लगता है तो मुझे तो लगना पड़ेगा ही, ऑटोमेटिक लगना पड़ेगा।
मैं इसको वीकेंड के लिए ही बचा के रखी थी कि वीकेंड में दोनों बैठ के देखेंगे, तो इसलिए आज तो मतलब इसको देखना ही है। मैं आज इसको खत्म करूंगी तभी जाके शांति मिलेगा।
आज मिशन इम्पॉसिबल को पॉसिबल करना है, जो है आपका असुर को असुर बनाना है।
तुम्हें नहीं देखना है तो जाके सो जाओ।
नहीं, मैं देखूंगा, मुझे कुछ देखना पड़ेगा आज। दिल भी नहीं है तो भी देखना पड़ेगा आज।
चलिए फिर अभी भगवान जी का दिया बाती वगैरह सब कुछ करूंगी, उसके बाद चाय वाय बनाऊंगी और एक साथ आराम से आके टीवी के सामने बैठूंगी।
ठीक है।
अभी मैं हाथ मुंह धो के फ्रेश होके आ गई हूँ और अभी करूँगी थोड़ा सा भगवान जी का दिया बाती। दिया बाती करने के बाद मैंने सोचा थोड़ा सा चाय बना लूँगी और सारा काम शाम का ख़त्म, एक साथ जाके टीवी देखने बैठूँगी। तो अभी देखिए मोनोजीत यहाँ पे ऑलरेडी टीवी चला दिया है, मैंने भी अपना काम कर लिया, अभी बैठ के मैं भी सीरीज़ एंजॉय करूँगी। तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं तक रखती हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलती हूँ फिर नए ब्लॉग में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग Bifocal Zindagi.